गीदर भपकी शिफकुमार बहुत समय की बात है एक घरे जंगल में शेर और शेर्नी का एक जोड़ा रहता था कुछ दिनों बाद शेर्नी को दो बच्ची हुए बच्चों को पाकर दोनों बहुत खुश हुए शेर्ने शेर्नी से कहा जब तक बच्चे बड़े नहीं हो जाते तब तक तुम घर में ही रहो मैं बाहर जाकर शिकार करूँगा शेर्नी नियमित रूप से शिकार करने जाता और शेर्नी के लिए भरपूर भोजन लेकर लोटता एक दिन शेर को कोई शिकार नहीं मिला शाम को जब खाली हाथ लोट रहा था तो रास्ते में एक सियार का बच्चा दिखाई पड़ा वो उसी को उठा कर शेर्नी के पास ले आया घर पहुँचकर शेर्नी का आज मुझे सियार के बच्चे के सिवा और कुछ नहीं मिला तुम इसे ही मार कर खालो ये अभी छोटा बच्चा है इसलिए इसे मारना मुझे अच्छा नहीं लगा इस पर शेर्नी बोली बच्चा समझकर जब तुम इसे मारना नहीं चाहते तब मैं कैसे मार सकती हूँ मैं तो इसी की तरह दो बच्चों की मा हूँ आज से ये मेरा तीसरा बेटा होगा मैं इस पर कोई आज नहीं आने दूँगी शेर्नी सियार के बच्चे की भी देखभाल करने लगी और उसे भी अपने बच्चों के साथ पालने लगी इस प्रकार तीनों बच्चे साथ साथ पलकर बड़े हुए तीनों हमेशा साथ रहते, खेलते, भागा दोड़ी करते और यदि किसी जानवर पर उनकी नजर पर जाती तो उसका पीछा करने लगते एक दिन करी से घूमता घामता एक हाथी उस जंगल में आ गया शेर के बच्चों ने जैसे ही हाथी को दिखा वो उसका पीछा करने लगे वो दोनों उस हाथी को मा डालना चाहते थे लेकिन सियार हाथी को देखकर घबरा गया उसने चला कर कहा वो तो हाथी है, उसके नजदीक न जाना वो तुम्हें मा डालेगा इतना कहकर सियार का बच्चा भागने लगा चेर के बच्चों ने जब अपने भाई को भागते देखा तो वो भी हिम्मत हागए और हाथी का पीछा छोड़ कर घर भागाए वहाँ पहुँचकर उन्होंने ये कटना अपने माबाप को कह सुनाई उन्होंने बताया कि जब वो हाथी का पीछा करने लगे तो उनका भाई घबरा गया और उनका साथ देने के बज़ाए महां से भाग गया सियार के बच्चे ने भी ये बाते सुनी उसे बहुत बुरा रगा उसे बड़ा गुस्सा आया उसने जोर से चला कर कहा मैं डर पोक नहीं हूँ अगर तुम बहादुर हो तो मैं तुमसे कम नहीं हूँ तुमने मुझे समझा क्या है जरा बाहर निकलो और लड़ कर देखो शेर्मी ने सियार को अलग बुला कर कहा तुम्हें अपने भाईयों से ऐसी बाते नहीं करनी चाहिए शेर्मी की बात सुनकर सियार का गुस्सा और बढ़ गया यह क्यों मेरी हसी उडाते है मैं क्या इनसे कम बहादुर हूँ अभी इनकी सारी हेकड़ी बुला दूँगा मैं दोरों को जान से माडा लूँगा सियार की बात सुनकर शेर्मी मुस्कुराने लगी और बोली तुम्हारे क्या कहने तुम सुन्दर हो बहादुर हो और चतुर भी हो पर पता है तुम्हारे खांदान में हाथी नहीं मारे जाते वो शेर्मी की बात न समझ सका उसने पूछा तुम कहना क्या चाहती हो शेर्मी ने कहा देखो बेटा तुम सियार के बच्चे हो मुझे तुम पर दया आ गई थी इसलिए मैंने तुम्हें अपने बच्चे की तरह पाला मेरे बच्चों को पता भी नहीं कि तुम सियार हो हाँ अब तुम यहां से चुपचा भाग जाओ और सियारों के बीच जाकर रहो यदि तुम नहीं गए तो मेरे बच्चे तुम्हें मार खाएंगे यह सुनते ही डर के मारे सियार के रोंटे खड़े हो गए उसने आओ देखाना ताओ और फॉरण महा से जान बचा कर भाग गया कहानी समाक्त गिदर भपकी